नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग Geography यानी भूगोल इससे रिलेटेड फोर्टी क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप इन एक एक क्वेश्चन को रट लीजिए। उससे पहले चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व के महासागरों में किस महासागर का सर्वाधिक चौड़ा महाद्वीपीय शेल्फ है? तो देखिए विश्व के महासागरों में जो सर्वाधिक चौड़ा महाद्वीपीय शेल्फ है तो ये है आर्कटिक महासागर का, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए भारत की जो सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी है तो यह है गोदावरी नदी, ठीक है। इसके अलावा गोदावरी नदी जो है ये दक्षिण भारत में पश्चिम घाट से पूर्वी, मतलब पश्चिमी घाट से पूर्वी घाट तक जो है प्रवाहित होती है। और इस नदी की लंबाई कितनी है? तो इस नदी की लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर जो इसकी लंबाई है। और गोदावरी नदी को जो है ये दक्षिणी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत में लाल मिट्टी सामान्यतः कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, दक्षिणी पठार के पूर्वी और दक्षिणी भाग में पाई जाती है, ठीक है। भारत में लाल मिट्टी सामान्यतः कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? तो दक्षिणी पठार के पूर्वी और दक्षिणी भाग में जो है पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किस उद्योग द्वारा चूने यानी चुनाश्म का प्रयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सीमेंट उद्योग द्वारा जो है चूने यानी चुनाश्म का प्रयोग जो है ये कच्चे माल के रूप में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे लंबी तटरेखा है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, गुजरात राज्य में जो है ये सबसे लंबी तटरेखा है। इसकी लंबाई कितनी है? तो उन्नीस सौ पंद्रह पॉइंट टू नाइन किलोमीटर जो है इसकी लंबाई है। वहीं भारत की कुल तटरेखा लगभग कितनी कितनी है? तो इसकी भारत की जो तटरेखा की लंबाई है वो है पचहत्तर सौ सत्रह किलोमीटर जो है भारत की तटरेखा की लंबाई है, ठीक है। और गुजरात की तटरेखा की लंबाई उन्नीस सौ उन्नीस सौ पंद्रह पॉइंट उनतीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्वर्ण चतुर्भुज मार्ग नेटवर्क में स्थित नहीं है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, चंडीगढ़ जो है ये स्वर्ण चतुर्भुज मार्ग नेटवर्क क्षेत्र में जो है नहीं है। क्वेश्चन नंबर सात है, हिमाचल प्रदेश में मणिकर्ण में गर्म झरनों की प्राकृतिक ऊर्जा का स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए हिमाचल प्रदेश में मणिकरण में गर्म झरनों की प्राकृतिक ऊर्जा का जो स्रोत है तो यह है भूतापीय ऊर्जा। ठीक है, तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किस ग्रीन हाउस गैस में सर्वाधिक ऊष्मारोधी क्षमता होती है? तो देखिए ये होती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी गैस में जो है सर्वाधिक ऊष्मारोधी क्षमता होती है। ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत का कौन सा राज्य सौर ऊर्जा उत्पादन में अग्रणी है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। भारत में जो राजस्थान जो है ये सौर ऊर्जा उत्पादन में अग्रणी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा नदी के मिलने से गंगा बनती है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। देवप्रयाग में जो है भागीरथी और अलकनंदा नदी के मिलने से जो है गंगा का जो है निर्माण होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, मध्यरात्रि के मध्यरात्रि के सूर्य के भूमि के नाम से किस देश को जाना जाता है? तो देखिए ये जाना जाता है नॉर्वे को। ठीक है, नॉर्वे को जो है ये मध्य रात्रि के सूर्य के भूमि के नाम से जो है जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से किस नदी के बेसिन को भारत के उत्तरी दस राज्यों द्वारा बांटा गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। गंगा नदी के बेसिन को जो है भारत के उत्तरी दस राज्यों द्वारा जो है बांटा गया है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सॉरी निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत नहीं है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ईंधन जो है ये ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत नहीं है और बाकी ये तीनों कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस यानी ये तीनों जो है ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सी वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। बहिर्मंडल जो है ये वायुमंडल के सबसे ऊपरी परत है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारत में लाख का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? तो देखिए भारत में लाख का जो सबसे अधिक उत्पादन होता है तो ये झारखंड राज्य में होता है। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से कौन उष्णकटिबंधीय पतझड़ी पौधा है जो दक्कन के पठार की विशेषता है? तो देखिए ये है चंदन। ठीक, चंदन जो है ये उष्णकटिबंधीय पतझड़ी पौधा है जो कि दक्कन के पठार की विशेषता है। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, पृथ्वी की पपड़ी में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला धातु कौन सा है? तो देखिए सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला जो धातु है वो है एल्युमिनियम, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, माउंट आबू जो एक पर्वतीय स्थल है कौन सी पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो देखिए माउंट आबू जो है ये अरावली पर्वत श्रृंखला पर स्थित है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, प्रायद्वीपीय भारत की एकमात्र बारहमासी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की एकमात्र जो बारहमासी नदी है तो यह है कावेरी, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्नलिखित में से कौन वनस्पति फाइबर का आधार है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, सेलुलोज जो है ये वनस्पति फाइबर का आधार है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, सूर्यग्रहण निम्नलिखित में से कब होता है? तो देखिए सूर्यग्रहण जो होता है तो देखिए ये होता है जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में होता है तब जो है सूर्यग्रहण होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, जिब्राल्टर जलडमरू मध्य निम्नलिखित में से किसको जोड़ता है? तो जिब्राल्टर जलडमरू मध्य जो है ये अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर को जोड़ता है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत का सबसे बड़ा सौर शक्ति संयंत्र कहाँ स्थित है? तो देखिए ये स्थित है माधवपुर में, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा सौर शक्ति संयंत्र जो है कहाँ पर है? माधवपुर में है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, सौर ऊर्जा का अधिकतम यौगिकीकरण किसके द्वारा होता है? तो देखिए ये होता है हरे पौधे के द्वारा, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाने वाले समरेखाओं को निम्नलिखित में से क्या बोला जाता है? तो देखिए इसको जो है आइसो हाइट बोला जाता है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का मुहाना यानी डेल्टा नहीं है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, तापी नदी का जो है डेल्टा नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, कागज उद्योग में लुगदी को रंगीन करने के लिए सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? तो देखिए ये प्रयोग किया जाता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड का, ठीक है, तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है तो ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, ओजोन जीवमंडल को डैश से बचाती है।
तो देखिए ओजोन जीवमंडल को जो है ये पराबैंगनी किरणों से बचाती है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्नलिखित में से कौन भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जाना जाता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, नैनीताल को जो है ये भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जो है जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, पारसेक निम्नलिखित में से किसकी मापन इकाई है? तो देखिए पारसेक जो है ये खगोलीय दूरी की मापन इकाई है, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, टिहरी बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाया गया है? तो देखिए टिहरी जो बांध है तो ये बनाया गया है भागीरथी नदी पर, ठीक है, तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्नलिखित में से किस देश के साथ है भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी लगी हुई है? तो देखिए ये लगी हुई है बांग्लादेश के साथ, ठीक है, बांग्लादेश के साथ जो है भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है लगी हुई है, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, जल विद्युत केंद्र में टरबाइन निम्नलिखित में से किससे चलती है? तो जल विद्युत केंद्र में जो टरबाइन चलती है तो ये पानी के बहने से चलती है, ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कर्नाटक स्थित जोग प्रपात किस नदी पर है? तो देखिए यह है सरस्वती नदी पर, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से ढका हुआ है? तो देखिए ये है पश्चिमी घाट, भारत का जो पश्चिमी घाट क्षेत्र है तो ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से जो है ढका हुआ है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, सूर्य भूमध्य रेखा का ऊर्ध्वाधर, सूर्य भूमध्य रेखा पर ऊर्ध्वा ऊर्ध्वाधर कब चमकता है? तो देखिए ये वर्ष में दो बार चमकता है, ठीक है, यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, सुनामी नाम किसे दिया गया है? तो देखिए सुनामी जो नाम दिया गया है तो ये ज्वारीय तरंग को दिया गया है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, निम्नलिखित में से कौन से बारिश के बादल हैं? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी बी और सी दोनों करेक्ट हो जाएगा। वर्षा स्तरीय मेघ और कुमलोनिम्बस, कुमलोनिम्बस और वर्षा स्तरीय मेघ दोनों क्या है? तो बारिश के बादल है, ठीक है, बी और सी दोनों करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय शैल नहीं है? ऑप्शन है आपके पास डोलोमाइट, ग्रेनाइट, बेसाल्ट, ग्रेब्रो। सही आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब और पास में जो घंटे का निशान है उसे ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.